मिट्टी में बढ़ते एसिडिक प्रभाव से खेती में उपयोग होने वाले खाद व कीटनाशकों के मानक लगातार बदलते जा रहे हैं और यह लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। लगातार हो रहे कीटनाशकों के इस्तेमाल से हमारी मिट्टी के पी एच भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ऐसा सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि किसान आज सोच रहे हैं कि हम अगर साल के बारह महीने मिट्टी से फसल लेते रहेंगे तो हमारा उत्पादन बढ़ता रहेगा और हमारी कमाई बढ़ती रहेगी, जबकि मिट्टी इस खतरनाक सोच का शिकार होती जा रही है और एक लिमिटेड समय तक ही मिट्टी किसान का यहाँ पर साथ देगी। अगर ऐसा लगातार चलता रहा तो किसान निश्चित ही एक दिन महंगे फर्टिलाइजर या महंगे खादों की रेस में आगे बढ़ते चले जाएंगे और इसका परिणाम यह होगा कि किसान हमेशा ही फायदा बढ़ाने के लिए संघर्ष करते रहेंगे, लेकिन उसे नो प्रॉफिट नो लॉस पर ही संतुष्ट होना पड़ेगा। यह कंडीशन एक ना एक दिन किसान साथियों के सामने जरूर आने वाली है। इससे बचने के लिए किसान व सरकारों को तुरंत ध्यान देने की जरूरत है। कृषि वैज्ञानिक भी नपातोला कार्य करके अपनी जिम्मेदारियों से यहाँ बच नहीं सकते हैं। कृषि विभाग भी किसानों की बिगड़ी हुई हालत के लिए कहीं ना कहीं जिम्मेदार है। कृषि विभाग एक पक्ष जो कि सिर्फ फर्टिलाइजर उद्योग का है, उसी पर कहीं ना कहीं केंद्रित रहा है। किसान आज भी अच्छी जानकारी से अनभिज्ञ हैं। सरकारें आज औद्योगिक खेती पर किसान को लाना चाहती हैं, लेकिन ये व्यवस्था किसान के लिए तब तक हितकारी बिल्कुल नहीं हो सकती जब तक कि किसान का उत्पादन ऑर्गेनिक कीमतों पर नहीं बिकता है। यह व्यवस्था किसान को आज की ही तरह हमेशा पंगु बनाकर रखेगी। यहाँ सरकारें किसान के लिए स्पष्ट नीति पर कार्य करें। किसान का कर्जा माफ करना समाधान नहीं हो सकता। यह किसान को हमेशा सरकारों के सामने एक भिखारी की तरह ही पेश करता रहेगा। किसान आज भी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के बीच में पसोपेश में हैं। किसान को ऑर्गेनिक के दलदल में अभी फिलहाल फंसने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑर्गेनिक में जाने के बाद किसान को अपना उत्पादन पाने में कम से भी कम चार साल लगेंगे। साथियों, साल दर साल केमिकल को कम करके ऑर्गेनिक को बढ़ावा देते रहना किसान के लिए अच्छा विकल्प हो सकता है। किसान साथियों को तब तक ऑर्गेनिक पर आने की ज़रूरत नहीं है जब तक किसानों के पास अपने उत्पादन की बिक्री का अच्छा विकल्प मौजूद ना हो।
किसान साथी आज भी अज्ञानता के शिकार में पहले से ही डूबे हुए हैं। अगर आने वाले समय में अच्छे बिक्री केंद्र स्थापित हुए बिना किसान ऑर्गेनिक खेती करने लगे, तब किसान की दशा और भी ज़्यादा खराब होगी। एक तरफ उत्पादन का कम होते जाना, ऑर्गेनिक उत्पादन का इनऑर्गेनिक रेट पर बेचा जाना किसान की मजबूरी बनेगा और यही किसान की दुर्दशा का मुख्य कारण भी होगा। अगर सरकारें किसान को सच में आत्मनिर्भर बनते देखना चाहती हैं तो किसान के उत्पादन की बिक्री के लिए ऑर्गेनिक फसल बिक्री केंद्र स्थापित करें। वह किसान को ऑर्गेनिक पर आने में हुए नुकसान की भरपाई फसल के रेट बढ़ाकर किए जाने चाहिए। बेचने पर ध्यान न देना किसान की बड़ी भूल या कमजोरी रही है। मार्केट में बैठे सीमित खरीदार किसान की इसी कमजोरी का भरपूर फायदा उठाते रहे हैं। किसान कर्ज के दलदल में साल दर साल फंसता जा रहा है और बड़े चमत्कार की उम्मीद रखना किसान की एक बड़ी भूल है। किसान को आज के समय में बड़े औद्योगिक कारखानों के मटेरियल सप्लायर बनने का एक अच्छा और बड़ा विकल्प मौजूद है, जबकि अगर किसान सचेत ना हुआ तो इस विकल्प को भी सीमित खरीदारों की नई पीढ़ियां हासिल कर लेंगी और किसान भविष्य में भी कुछ बड़ा, कुछ चमत्कार होने की आशा में अपने जीवन के अमूल्य पल व अपने पसीने से सींची हुई अपनी मेहनत की फसल को इसी तरह खपाता रहेगा। मैं यहीं आपको इस विचार
साथ छोड़ रहा हूं कि क्या किसान साथियों को अभी भी अपने फैसलों पर विचार नहीं करना चाहिए या इसी प्रकार से भेड़ चाल चलते रहना चाहिए, या किसान साथियों को फैसले कड़े फैसले लेने चाहिए और अपने विचारों को बदलना चाहिए। अच्छी बात यह है कि किसान आज भी पूर्ण रूप से इस काम को करने में सक्षम है। धन्यवाद।